पश्चिम बंगाल में चुनावी हिंसा बढ़ने से एक दिन पहले थम जाएगा प्रचार अभियान। राज्य के प्रधान गृह सचिव और ए डी जी I D Rajiv Kumar को भी हटाया गया। तो वहीं पश्चिम बंगाल में हिंसा को लेकर सियासत तेज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, पश्चिम बंगाल में गुंडा तंत्र में बदला लोकतंत्र। तो वहीं ममता बनर्जी ने अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के इस्तेमाल को बताया असंवैधानिक। अंतिम चरण का प्रचार अभियान तेज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राहुल गांधी, अखिलेश यादव समेत कई दिग्गज नेता जनसभाओं के द्वारा करेंगे मतदाताओं को लुभाने की कोशिश। कांग्रेस विधायक अदिति सिंह पर हुए हमले पर रायबरेली में बोली प्रियंका गांधी, प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए कहा, प्रदेश की सरकार गुंडों की सरकार है। तो वहीं मौसम की आंख मिचोली के बीच हरियाणा के रोहतक में बारिश की वजह से मंडियों में पड़ा हजारों टन गेहूं खराब। किसान यूनियन ने की सरकार से भरपाई की मांग। नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News, मैं हूं आपके साथ सुमन रावत। खबरों की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अब आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए भी AB Star News को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप पर AB Star News के साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ गूगल प्ले स्टोर पर जाकर AB Star News की ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं खबरों की। कांग्रेस विधायक अदिति सिंह पर हमले के बाद कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा रायबरेली पहुंची, जहां कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने अदिति सिंह पर हुए हमले को लेकर बयान दिया। प्रियंका ने बयान में कहा कि प्रदेश सरकार पर उन्होंने निशाना साधते हुए कहा कि प्रदेश की सरकार गुंडों की सरकार है। प्रियंका ने कहा, कल जिस तरह से जिला पंचायत सदस्यों को गाड़ी से खींच खींच कर मारा गया, जैसी अराजकता बीजेपी नेताओं ने दिखाई है, अब से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। राजनीतिक इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ। इस मामले पर दिल्ली में चुनाव आयोग से शिकायत हुई है। हम इन सदस्यों की पूरी लड़ाई लड़ेंगे।
पिंटू थोड़ा सा नीचे करो यार, पिंटू हल्का सा नीचे करो।
बाप रे मार डाली, बाप रे दबा दे।
आईडी नहीं पहुंच पा रहे।
लाठियों से मारा गया है, जिला पंचायत मेंबर्स को गाड़ी से घसीट कर निकाल के मारा गया है। एक ऐसा मेंबर है जिसके ऊपर से गाड़ी चलाई है।
मोहन भैया, मोहन भैया, आईडी।
ये कैसा लोकतंत्र चल रहा है?
तो वहीं संगरूर लोकसभा हलके से शिरोमणि अकाली दल के प्रत्याशी सिमरनजीत सिंह मान के समर्थन में समाज सेवी लखा सिधाना ने रोड शो किया। इस मौके पर भारी संख्या में लोग रोड शो में शामिल होने पहुंचे। पत्रकार पत्रकारों के साथ बातचीत करते हुए लखा सिधाना ने कहा कि वो किसी भी पार्टी के साथ संबंध नहीं रखते, फिर भी वो कई उम्मीदवारों का प्रचार कर रहे हैं। इसी के साथ लखा सिधाना ने जनता से वोट अपील भी की।
ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਮਾਇਤੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਰਨ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਖਾਲੜਾ ਦੀ ਸਪੋਰਟ 'ਚ ਗਿਆ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਖਾਲੜਾ ਕਰਕੇ, ਮੈਂ ਗਿਆਸਪੁਰੇ ਦੀ ਹਮਾਇਤ 'ਚ ਗਿਆ ਹੋਂਦ ਚ ਲੜਕਾਂਡ ਕਰਕੇ, ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਹਮਾਇਤ 'ਚ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਭਾਰਿਆ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਹਮਾਇਤ 'ਚ ਆਇਆ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਜਿੱਤ ਕੇ ਸੰਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਚਾਹੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਹਰ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਸਿਮਰਜੀਤ ਮਾਨ ਨੇ ਹਿੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜੇਤਲੀ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਡਵਾਨੀ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ, ਵਾਜਪਾਈ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ, ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਤੇ ਉੱਤੇ ਹਿੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਕਤਲ।
तो वहीं कनौता थाना पुलिस ने युवती की हत्या का पर्दाफाश करते हुए आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी गिरिराज फौजी और कलूराम मीणा जमवारामगढ़ के रहने वाले हैं। आपको बता दें कि गिरफ्तार आरोपी गिरिराज के विरुद्ध पहले भी लूट और अवैध शराब तस्करी के मामले दर्ज हैं। जांच में सामने आया कि आरोपी गिरिराज सी आर पी एफ में कांस्टेबल के पद पर भी तैनात रहा था, जो नौकरी छोड़कर वापस घर आ गया था।
अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह को एक पापड़ गांव की रहने वाली बीस वर्षीय युवती की लाश मिली थी मेणु का बाढ़ के जंगलों में।
जी।
उस पर उसकी लाश को किसी ने हत्या करके डाला था।
जी।
उस पर हमने हत्या का मुकदमा दर्ज करके जांच शुरू की थी। उसके बाद में इस प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए हमारे कमिश्नर साहब ने, डी सी पी साहब ने आवश्यक निर्देश दिए थे कि इनको हत्यारों को ढूंढकर गिरफ्तार करें।
जी।
उसके क्रम में हमने काफ़ी प्रयास किए। प्रयास के दौरान हमें कुछ सफलता मिली, कुछ क्लू मिले। उसमें पहले ये सामने आया कि गिरिराज मीणा हत्या की तारीख के बाद से फरार है, जो वहीं पास में नौनपुरा गांव का रहने वाला है।
जी।
दूसरा एक ये चीज़ सामने आई कि लड़की के मोबाइल पर अंतिम कॉल गिरिराज मीणा और कालू मीणा के थे, उसके बाद में कोई कॉल नहीं थे उस पर।
जी। जी।
इससे हमारा शक और पुख्ता हुआ तो सबसे पहले हमने तलाश करते हुए गिरिराज मीणा को दतवास टोंक से दस्तयाब करके पूछताछ की।
जी।
उसने अपना जुर्म कबूल किया। उसके बाद में उसका सहयोगी जो रहा है कालू मीणा, उसको हमने अरेस्ट किया है।
जी,
पूछताछ के बाद दोनों ने अपना जुर्म कबूल किया है। आगे का अनुसंधान हम कर रहे हैं।
जानकारी में आया कि इनमें जो मुख्य आरोपी है वो सी आर पी एफ में कांस्टेबल के पद पर तैनात था।
हाँ, ये सही है, जो दो हज़ार दस में नौकरी छोड़कर छोड़ दिया उसने।
तो वहीं बारिश से जहां लोगों को गर्मी से राहत मिली है, वहीं मंडियों में पड़ा हजारों टन गेहूं खुले आसमान के नीचे भीग गया और बारिश की वजह से मंडियों में पड़ा हजारों टन गेहूं आपको बता दें कि अब खराब होने की कगार पर है। किसानों का कहना है कि मंडियों में गेहूं की खरीद तो कर ली गई है, लेकिन मंडियों से गेहूं का समय पर उठान न होने की वजह से मंडियों में गेहूं पड़ा हुआ है और बारिश होने की वजह से गेहूं अब खराब हो गया है। किसान नेता प्रीत सिंह का कहना है कि बारिश की वजह से किसानों की फसल और सब्जियों को नुकसान हुआ है, जिसकी भरपाई सरकार को ही करनी होगी।
ये आज जो बारिश हुई है सुबह सुबह, इसमें हजारों टन गेहूं जो रोड के ऊपर पड़ा है सरकार की लापरवाही के कारण, और सरसम भी किसाना की मंडी में पड़ी है जो कि सरकार आनाकानी कर रही है, बहानेबाजी कर रही है, वो नहीं खरीद रही, वो जो है सरकार की जिम्मेवारी थी। और ये जो बाड़ी और सब्जी आज की फसल जो ओले तड़के आए हैं, इसने नष्ट करी है, इसका सरकार ने मुआवजा देना चाहिए, और नहीं तो किसान जो है रोड पर आएगा। इसके बहुत महंगी खेती पड़ रही है। इन नुकसान की जिम्मेवारी सरकार की होनी चाहिए, उनकी भरपाई सरकार करे।
वहीं बेड़ीनाग विकासखंड के चौड़मनिया क्षेत्र के सिमियाल गांव में युवक का शव मिलने से हड़कंप मच गया। युवक की मौत से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। बताया जा रहा है कि युवक बारात में गया हुआ था, लेकिन जब वो घर वापस नहीं आया तो परिजनों ने उसकी तलाश शुरू की, जिसके बाद युवक का शव सिमायल के पास गहरी खाई में पड़ा मिला। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मामले की जांच शुरू कर दी है। तो वहीं कोटा के भीमगंज मंडी थाना क्षेत्र के नटराज सिनेमा के पास अज्ञात वाहन की टक्कर से बारह साल के मासूम बुरी तरह से घायल हो गई, जिसे परिजनों ने कोटा के एम बी एस अस्पताल में भर्ती कराया। बताया जा रहा है कि बच्ची सामान लेने बाजार गई हुई थी। बाजार से लौटते वक्त अज्ञात वाहन ने उसे टक्कर मार दी। टक्कर लगने से बच्ची बुरी तरह से घायल हो गई, जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया।
कल शाम को आठ बजे करीब दुकान गई थी अपने खाने के लिए चीज़ लेना। तो उस टाइम पे लाइट बंद हुई थी, रोड लाइट।
जोर से बोलो।
तो अंधेरे में आ रही थी तो सामने से कोई मोटरसाइकिल या स्कूटर जो भी आया, उसने टक्कर मार के भाग गया। ये नाली में गिर गई और कैसे कैसे उठ के घर पहुंची। तो हमने उठा के फिर हॉस्पिटल लेके आए, भर्ती कराया।
कि, कितनी चोट लगी है इसके? कहाँ पे लगी है? सिर पे लगी है? कहाँ पे?
सिर पे लगी है।
गंभीर चोट है?
हाँ, सिर के हड्डी में क्रैक हुई।
वहीं शाहबाद थाना क्षेत्र के नेशनल हाईवे सत्ताईस पर एक अज्ञात वाहन से गिरने पर एक किशोर की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि किशोर बारात में आया हुआ था, लेकिन नेशनल हाईवे सत्ताईस पर अज्ञात वाहन से गिर जाने के कारण उसकी मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं किशोर के परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं कनाडा से आए सिख नौजवानों ने बाइक यात्रा शुरू की। ये बाइक यात्रा जब ढेरिया गांव श्री गुरुद्वारा सभा में पहुंची तो उनका जोरदार स्वागत किया गया। आपको बता दें कि सिख नौजवानों ने गुरुद्वारा साहिब में माथा टेका और गुरुद्वारा कमेटी की तरफ से इन्हें सम्मानित भी किया गया। बता दें कि आम आदमी पार्टी के जस्टिस जोरा सिंह ने पहुंचकर इनका स्वागत किया। वहीं दिल्ली के मोतीनगर के बसई दारापुर में छेड़छाड़ का विरोध करने पर लड़की के पिता की हत्या कर दी गई। इस मामले पर साउथ एम सी डी की नवनिर्वाचित मेयर सुनीता कांगड़ा पीड़ित परिवार से मिलने पहुंची और उन्होंने इस मामले में राजनीति ना होने की बात करते हुए कहा कि केजरीवाल सरकार से पीड़ित परिवार को एक करोड़ रुपए के साथ सरकारी नौकरी की मांग की है। साथ ही इस दौरान उन्होंने घटना के लिए दिल्ली पुलिस, एल जी और मोदी पर भी निशाना साधा।
अभी मैंने फैमिली से बात की है तो मुझे बड़ा दुख हो रहा है कि इतनी अच्छी फैमिली, सिंपल फैमिली और गरीब फैमिली जिसका एक ही पालन करता था, और वो इतनी बेदर्दी से जो है उसको मारा गया है, चाकू मारे गए हैं, दस चाकू, मतलब कि पूरी प्लानिंग से उसको मारा गया है और पिता के सामने बेटी को छेड़ा है, उसको टच किया है, तो कैसे वो पिता देख लेता। इतनी निर्मम हत्या उसकी की गई है। मुझे लगता है कि ये हमारे जो क्षेत्र में ऐसा हुआ है, ऐसा दोबारा नहीं होना चाहिए। तो मैं जिन आरोपियों को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए और मैं दिल्ली सरकार से प्रार्थना करती हूँ और डिमांड भी करना चाहती हूँ कि इनके पालनकर्ता जब एक निकल गया है तो एक पालनकर्ता इनको बनाना होगा, सरकारी नौकरी देनी होगी। और जैसे पहले पीड़ित परिवार को कंपनसेशन दिया गया था तो इनको भी कम से कम एक करोड़ का कंपनसेशन जो है मिलना।
तो वहीं आपको बता दें कि गोंडा में देर रात दो मुस्लिम युवकों ने पेट्रोल डालकर युवक को जिंदा जलाने का प्रयास किया।
दरअसल युवक अपने पिता से मारपीट कर रहा था, जिसको देख दो युवक बीच बचाव करने आए, लेकिन बीच बचाव कराने आए युवकों से ही युवक की कहा सुनी हो गई और विवाद इतना बढ़ गया कि गुस्साए दोनों युवकों ने उस पर पेट्रोल डालकर युवक को जिंदा जलाने का प्रयास किया, जिसमें युवक गंभीर रूप से जल गया। जहां युवक की हालत गंभीर देखते हुए उसे लखनऊ रेफर कर दिया गया है। वहीं दूसरी ओर मामला आपको बता दें कि पुलिस फिलहाल इस पूरे मामले पर जांच कर रही है।
हमारे भाई हमारा बाप ने दारू पी रखा था, रोड पे पड़ा हुआ था, तो हम दोनों भाई ने गए थे उठाने के लिए। उठा के हम अपने बाप का हाथ पकड़ा, अपने बाप हमारा मेरे भाई को मार बैठा, हम लोगों ने मारा था अपने बाप को। बस इतने में अब हमारा भाई का नकुना फूट गया, खून निकलने लगा, गया नल पे पानी पी मुँह धुलने लगा। फिर उसके बाद में वो दो बंदे, वो इमरान और तस्लीम, ये दोनों लोगों ने लाके पेट्रोल ला के तीली मार दिया हमारे भाई को।
बीती रात दिनांक चौदह पाँच उन्नीस को कोतवाली देहात क्षेत्र में विष्णु कुमार गोस्वामी के ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगाने का प्रयास किया गया था। उस प्रयास में काफ़ी झुलस गया था व्यक्ति। बेहतर इलाज के लिए उसको जनपद लखनऊ रवाना किया गया था। उसकी हालत इस समय स्थिर है। इस मामले की अपराध जो है पंजीकरण हुआ। अपराध पंजीकरण के बाद चार नामित अभियुक्त मुख्य रूप से इमरान, तुफैल, मास्टर उर्फ रमजान और निजामुद्दीन, इन चारों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देश के क्रम में चार टीमें गठित की गई थीं। टीमों ने अपना बेहतर प्रयास करते हुए रात में ही इनको गिरफ्तार किया है और गिरफ्तार करने के बाद इनको हम माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करने जा रहे हैं और मौके पर।
वहीं राजस्थान के कामा थाना क्षेत्र में देर रात करीब तीन बजे हरियाणा की तरफ से दस गौ वंशों की गौ तस्करी कर ले जाई जा रही थी। मुखबिर की सूचना पर सब इंस्पेक्टर ने कामा क्षेत्र में नाकाबंदी कराई। उसके बाद पुलिस ने गौ तस्करों की तेज गति से आती हुई गाड़ी को देखा, जिसके बाद सब इंस्पेक्टर ने अपनी जान की परवाह किए बगैर गौ तस्करों की गाड़ी को रोक लिया। आपको बता दें कि पीछा करते समय गाड़ी अनियंत्रित होकर दीवार को तोड़ते हुए खेतों में पलट गई और हादसे में दो गौवंश की मौत हो गई, लेकिन गौ तस्कर गाड़ी को छोड़कर फरार हो गया। जनता को सुरक्षा देने वाली पुलिस आज खुद असुरक्षित होती नजर आ रही है। एक वन दरोगा की पिटाई का मामला सामने आया। मामला पीलीभीत के थाना पूरनपुर के गांव घुंगचाई का है। बताया जा रहा है कि प्रतिबंधित क्षेत्र में इन डनलप को अंदर जाने से रोकने पर डनलप चालकों ने वन दरोगा को जमकर पीटा, जिसके बाद वन दरोगा को इलाज के लिए पूरनपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसका इलाज किया। साथ ही आपको बता दें कि थाना पूरनपुर में ग्रामीणों के खिलाफ तहरीर भी दर्ज कर दी गई है।
मटेना कॉलोनी के भागवत था, सरकारी जंगल के अंदर से कोर एरिया से डल्लब ले के जा रहा था। हम मना कर रहे थे, मना करने के बावजूद वो बाप बेटे दो थे, हम हमारा स्टाफ इधर उधर था। तब तक उनसे मारपीट हो गया, फिर चले गए।
फिर
फिर अपने अधिकारियों को हमने सूचना।
मामला क्या था, क्या बात हुई जो इतनी घटना हुई?
मामला कोर एरिया से वो डल्लब लेके जा रहा था, हमने रोका, मना करा।
तो चलिए इसी के साथ यहाँ वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का।
जी एस टी रिफॉर्म से लेकर कैशलेस इकोनॉमी तक, स्टॉक मार्केट के उतार चढ़ाव से लेकर अर्थव्यवस्था की बदलती चाल तक, बिजनेस से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर मिलेगी आपको यहाँ। स्टॉक एक्सचेंज सिर्फ AB Star News पर।
टेक्नोलॉजी में किसकी रफ्तार के धुएं में है बात? मोबाइल वर्ल्ड में कौन जमा रहा है धाक? हम रखेंगे पूरा टेक ट्रेंडिंग स्टॉक, अनबॉक्सिंग से लेकर ऑटो पर रहेगा हमारा पूरा अपडेट, सिर्फ AB Star News पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। खबरों की बात करेंगे, लेकिन एक बार फिर से आपको बता देते हैं कि अब आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी AB Star News को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए AB Star News के साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ गूगल प्ले स्टोर पर जाकर AB Star News की ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। बात करेंगे मेरठ की, जहां आपको बता दें किसानों ने बाबा महेंद्र सिंह टिकैत की पुण्यतिथि मनाई है। मेरठ में कलेक्ट्रेट ऑफिस पर सैकड़ों की तादाद में किसान पहुंचे, जहां उन्होंने कलेक्ट्रेट परिसर में ही हवन पूजन किया। किसानों ने बाबा महेंद्र सिंह टिकैत की फोटो पर माल्यार्पण की, साथ ही उनकी आठवीं पुण्यतिथि मनाते हुए कई संकल्प भी लिए, जिसमें उन्हें सबसे पहले पेयजल की स्थिति को देखते हुए जल संरक्षण करने का संकल्प लिया गया और लोगों को जागरूक करने की भी बात कही गई।
साथ ही उन्होंने पर्यावरण को देखते हुए पेड़ लगाने और बेटियों को बढ़ाने का भी संकल्प लिया। इससे पता चलता है कि हिंदुस्तान के किसान अब जागरूक हो गए हैं और वो बेटियों को बचाने और बढ़ाने के लिए संकल्प ले रहे हैं। हालांकि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा अगर बेटियों ने देश का नाम रोशन किया है तो वहीं किसानों की बेटियों ने ही आपको बता दें कि नाम रोशन किया है। ये बात किसान गर्व के साथ कहते हैं।
ये हमारे किसानों के जो मसीहा हैं चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत, उनकी आज पुण्यतिथि है आठवीं।
आठवीं पुण्यतिथि।
तो उनकी पुण्यतिथि पे आज जो है पूरी सभी कलेक्टरेटों में और कॉलेजों में जो है हवन कराया गया है, समझे। और आज एक संकल्प लिया गया है, जल संरक्षण और बेटी पढ़ाओ और वृक्ष लगाओ। ये संकल्प जो है हमारे आज मसीहा टिकैत की पुण्यतिथि पे हम किसानों ने ये लिया है।
वहीं झांसी के रक्सा थाना क्षेत्र में गोली मारकर एक युवक की हत्या की गई। बता दें कि गेवरा में रहने वाले युवक मोहर सिंह की रात के समय लगभग दो बजे गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, जिसके बाद मौके पर S S P doctor O P Singh भी पहुंचे और घटना स्थल का गहनता से निरीक्षण किया। आपको बता दें कि हत्या की वजह आपसी रंजिश बताई जा रही है।
ये गेवरा गांव जनपद झांसी के रक्सा थाना अंतर्गत आता है। रात्रि में दो बजे के आसपास चार लोग, जैसा कि परिजन कहना है कि आए और वो घर के बाहर सो रहे थे, उनकी कनपटी पे गोली मार करके उनकी हत्या कर दी है। अभी जो घटनास्थल का निरीक्षण किया गया है और प्रारंभिक जांच के दौरान ये पता चला है कि इनके चाची की ए, कोई संपत्ति इनके नाम आ गई थी, जिसका आ, इन लोगों का आ, अपील चल रही थी मुकदमे में। उस प्रथम दृष्टया यही कारण नज़र आता है जिसके कारण इन लोगों ने हत्या की है। इसमें एक ही यादव कम्युनिटी के लोग हैं और आपसी उसी गांव के हैं, जिसमें ग्राम प्रधान सहित चार लोगों के विरुद्ध परिजनों ने अभियोग पंजीकृत कराया गया है।
वहीं बल्लभगढ़ की बड़ी सब्जी मंडी के आढ़तियों ने मंडी में खुले दारू के अवैध ठेके को लेकर जोरदार नारेबाजी करते हुए अपना विरोध प्रदर्शन किया। नाराज मंडी के आढ़तियों ने प्रशासन पर अनदेखी का आरोप लगाया। आढ़तियों की माने तो सब्जी मंडी में अवैध शराब का ठेका खोला गया है, जिसको लेकर कई बार अधिकारियों से लिखित में शिकायत भी की गई, लेकिन अधिकारियों की ओर से केवल आश्वासन ही मिला। आढ़तियों ने कहा कि वो अवैध शराब का ठेका लंबे समय से पुलिस और प्रशासन की नाक के नीचे चल रहा है, लेकिन शिकायत के बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही, जिसके चलते आढ़तियों ने मार्केट कमेटी के चेयरमैन से मुलाकात की और मार्केट कमेटी चेयरमैन ने उनसे दो दिन का समय मांगा है।
अब इन्होंने अपना कार्रवाई की है, कागजों में उनको नोटिस दिया, अब ये ठेका बंद करो या ठेका मतलब नहीं खुलेगा, नहीं चलेगा। अब हमसे दो दिन का टाइम मांगा जिन्होंने, भाई दो दिन तक अगर ये नहीं हटाते तो हम आगे अगली अगली कार्रवाई दो दिन के बाद करेंगे।
कितने समय से यहाँ दारू दारू का जो कारोबार किया जा रहा है सर यहाँ?
काफ़ी समय से यहाँ दारू का कारोबार चल रहा है,
तो क्या पुलिस को सूचना नहीं है इस मामले में?
सबको पता है, पूरे प्रशासन को पता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं इनके खिलाफ की जाती।
तो वहीं बुलंदशहर से दिल दहला देने वाली एक घटना सामने आई है, जहां एक विवाहित महिला की पीट पीट कर ससुराल वालों ने हत्या कर दी। दरअसल हत्या से पहले विवाहिता ने खुद अपने मायके वाले को अपने साथ हो रहे घरेलू हिंसा की जानकारी दी। महिला के पिता ने बताया कि बेटी के ससुराल वाले समय समय पर उनसे पैसों की मांग करते थे। इससे पहले भी मृतका के पिता ने ससुराल वालों की मांग करने पर उन्हें ढाई लाख रुपए दिए थे, जिसके बाद से ससुराल वाले और भी ज्यादा मांग करने लगे। इसी मांग के चलते आपको बता दें कि विवाहिता की पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जिसकी वजह से अब इस पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। वहीं मृतका के पिता ने ये भी बताया कि जब वो अपनी बेटी के ससुराल पहुंचे तो घर के सभी लोग घर से फरार हो चुके थे और बेटी का शव फांसी के फंदे से लटक रहा था। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आपको बता दें कि अभी तक घटना से जुड़ा कोई भी अपराधी पकड़ा नहीं गया है।
घटना ये हुई कि हम वहाँ से मैसेज मिला कि आपकी लड़की ख़त्म हो गई है। हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो उनके घर में तो हमें कोई मिला नहीं। लड़की वो बेड पे ही लेटी थी। फांसी का रूप बनाया पर मारते मारते उसको मार डाला
किस लिए मार दिया?
दहेज के लिए।
पहले भी वो दहेज की मांग करते रहे थे?
उन्होंने तो कई बार मांग की। बच्ची होने के पहले भी उन्होंने एक लाख एक लाख रुपए लिए। अभी एक साल पहले उन्होंने ढाई लाख रुपए लिए। उनका पाँच लाख रुपए मांग रहे थे कि और हमें दो, धंधा करना है।
आपने पुलिस में तहरीर दी है?
ऐसे समझौता पहले हो गया था, जब पैसा था चलो ये हो गया कि बच्चे अपने दे दिया जाए, काम चल रहा है। पर उन उन लोगों को तो लालच बढ़ता रहा।
कोर्ट थाना एरिया में ये कंप्लेंट आया हम लोग का, मतलब हैंगिंग पोजीशन में महिला का बॉडी मिला, बॉडी का पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। महिला का परिवार महिला का हत्या का कंप्लेंट दे दिया। हम ऐसे डाउरी डेथ में मुकदमा लिखा है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट दे करके रिपोर्ट के आधार पर आगे कार्रवाई।
मोहाली के डेरा बस्सी में एक युवक पर सरेआम कुछ बदमाशों ने गोलियां बरसा दी। पीड़ित का नाम लखी चौधरी बताया जा रहा है, जिस पर बदमाशों ने ताबड़तोड़ गोलियां चलाई, जिसके बाद गंभीर हालत में पीड़ित को चंडीगढ़ के सेक्टर बत्तीस अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं पीड़ित का कहना है कि उस पर सोची समझी साजिश के तहत ये हमला किया गया और इस साजिश में उसके दोस्त भी शामिल हैं।
ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆਰਦਾ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚਾਹਤਾ, ਬਲੋਕ ਸੰਮਤੀ ਮੈਂਬਰ ਦਾ ਜੀ ਮੈਂ। ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁੰਡਾ ਤੋਂ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨ ਨੂੰ ਰੁਕਿਆ, ਉਸਨੇ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਿਆ।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो के दौरान हमले की सीएम योगी आदित्यनाथ ने कड़ी निंदा की है। योगी आदित्यनाथ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से घटना की निंदा की। उन्होंने कहा कि अमित शाह पहले से दी गई परमिशन के हिसाब से वहां गए थे। जिस तरह से बर्बरतापूर्ण हमला पश्चिम बंगाल में हुआ है उसकी हम निंदा करते हैं। वहीं उन्होंने पश्चिम बंगाल की सरकार को बर्खास्त करने की मांग भी की।
आदरणीय श्री अमित शाह जी वेस्ट बंगाल में कोलकाता में आज एक रोड शो में पहले से ली गई परमिशन के अनुसार वहां पर अपने कार्यक्रम में गए थे और जिस तरीके से देश के सबसे बड़े राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रोड शो के कार्यक्रम पर बर्बरतापूर्ण हमला पश्चिमी बंगाल में हुआ है, हम सब इसकी निंदा करते हैं। पश्चिमी बंगाल के अंदर की अराजकता कोई प्रदर्शित कर।
तो वहीं उत्तर प्रदेश के बागपत में परिवार को पुलिस द्वारा झूठे केस में फंसाने का मामला सामने आया, जिसके चलते पीड़ित परिवार ने न्याय पाने के लिए मानव अधिकार आयोग का दरवाजा खटखटाया है। पीड़ित परिवार ने झूठे केस में फंसाने को लेकर बढ़ौत पुलिस पर भी सवाल उठाए। आपको बता दें कि पीड़ित परिवार ने अब न्याय पाने और झूठे केस में फंसाने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर मानव अधिकार आयोग और पुलिस के उच्च अधिकारियों का दरवाजा खटखटाया है।
मेरे पास ये जो आरोप लगाया इन्होंने कि जेवर खरीदा, मैं दो हज़ार दो से ये काम बंद कर दिया, मैं दुकान पे नहीं बैठता। मेरे जब से ब्रेन हेमरेज हुआ मैं ये काम ही नहीं करता। इन्होंने साजिश के तहत मेरे साथ ये काम किया। यहाँ की पुलिस थी बड़ौत की, और यहाँ की पुलिस की वजह से मैंने किवाड़ खोल दिए, और जिस चोर को इन्हें बना के लाए उसके बड़े भाई ने मेरे पे तीन सौ सात का एक झूठा मुकदमा दो हज़ार सोलह में लिखवाया था। चूँकि हमारे लड़के के जो ससुर हैं वे लगे हुए हैं उनके साथ में।
वहीं हरदोई के बिलग्राम कोतवाली क्षेत्र में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में मारपीट और आगजनी हुई। आग, आपको बता दें, आग में झुलसने से चार लोग आग में झुलस गए हैं, जिसमें एक युवती भी शामिल है। कार्रवाई की मांग को लेकर पीड़ित परिवार एस पी से मिला। हालांकि मामले में एस पी ने पीड़ितों को कार्रवाई का भरोसा दिलाया है। वहीं इस मामले में एस पी आलोक प्रियदर्शी का कहना है कि दोनों पक्षों में विवाद हुआ, जिसके बाद मामला दर्ज कर लिया गया है और मामले की जांच शुरू कर दी गई है।
हम वहाँ से आए हैं और हमारा ज़मीनी विवाद चल रहा। ये जबरन कब्जा ले गए लेने आए हैं सुबह आठ तारीख, सुबह आठ आठ बजे नौ तारीख को। तो हमने इन्हें जब मना किया कब्जे से, तब इन्होंने मारपीट शुरू की। मारपीट करने के बाद जब हम लोग घर से भागे हैं तब इन्होंने आग लगा दी घर में। तो आग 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 लगाने पर मशीन ये का नाम आग लगाने पर जब मशीन आई, गांव वालों ने बुझाई, फिर मशीन ने बुझाई और उसके डेढ़ घंटे बाद करीबन सौ नंबर गाड़ी आई। हमको हम लोग वो गोरू बचाने और छोड़ने में जरे हैं और घर से भगे बिल्लाए, निकलने की जगह नहीं, जैसे निकल पाए।
तुम लोग कैसे जले हो?
और हमारी भैंसी दो तीन जली हैं।
पुलिस ने क्या किया अब तक?
पुलिस ने पुलिस ने हमारे हमारे बारे में कुछ नहीं सोचा और कुछ नहीं कहा कि कहते हैं कि आग तो तुम्ही ने लगाई है, क्या आग हम लगाते तो क्या हम बीवी बच्चे जर जाते।
थाना बिलग्राम के चिबरामऊ गांव में दो पक्ष हैं, वो आपस में रिलेटेड भी हैं। एक है राम भरोसे का पक्ष जो नावल्द है और दूसरा है नन्हे का पक्ष जिनकी मृत्यु हो गई लेकिन उनके चार लड़के हैं। जो नावल्द हैं राम भरोसे, इनकी प्रॉपर्टी को लेकर के कुछ विवाद है। जो दूसरा पक्ष है वो ये चाहता था कि इनकी प्रॉपर्टी हमारे पास आ जाए, लेकिन उन्होंने किसी और के नाम पर प्रॉपर्टी कर दी। इस बात को लेकर के उनके डिफरेंसेस बढ़ गए और उनके बीच में झगड़ा हुआ। झगड़ा हुआ झगड़े में दोनों पक्षों की तरफ से चोटें आई हैं और एक पक्ष जो आक्रामक पक्ष था उसने इनके ऊपर तोहमत लगाने के लिए अपने घर में आग लगाई, जो आग बढ़ते हुए राम भरोसे के घर तक पहुंच गई और वहां आसपास की कुछ झोपड़ियां जल गई। मौके पर पुलिस ने पहुंच करके पूरे स्थिति को काबू में किया और राम भरोसे के पक्ष की तरफ से मुकदमा कायम कर लिया गया है।
तो चलिए इसी के साथ खबरों में फिलहाल इतना ही है, लेकिन चलते चलते एक बार फिर से आपको बता दें कि अब आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए भी AB Star News के साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप पर AB Star News को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ गूगल प्ले स्टोर पर जाकर एबी स्टार की न्यूज़ ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। नमस्कार।